बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 1 दिसंबर 2022, मार्गशीर्ष शुक्ल नवमी पर चंद्रमा कुंभ राशि और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहुकाल रहेगा दोपहर को डेढ़ बजे से लेकर शाम को तीन बजे तक। पंचक दिन रात रहेंगे, रवियोग रहेगा दिन रात। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर उनचास मिनट से लेकर एक बजकर तेईस मिनट तक दोपहर में। विशेष क्या है, मार्गशीर्ष नवमी है, इस दिन वज्र योग है और इस दिन विशेष देवी वाराही की पूजा की जाएगी। और हमारा जो स्पेशल उपाय है, विशेष उपाय, वो भी देवी वाराही से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको शत्रुओं पर जीत कैसे मिलेगी, उसके लिए राशिफल आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। लोगों की मदद से काम पूरे होंगे, कोई खुशखबरी मिलेगी, नई जिम्मेदारी मिलेगी, जीवन साथी से तालमेल बेहतर रहेगा, पारिवारिक रिश्तों में नयापन आएगा। उपाय ये करें कि मंदिर में हल्दी का दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। नए काम करने के मौके मिलेंगे, कारोबारी निवेश की योजना बनाएंगे, कामकाज में धन लाभ के योग हैं, दाम्पत्य मधुर रहेगा, प्रेम जीवन रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि पक्षियों को दाना खिलाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। अधूरे काम पूरे होंगे, कारोबार के विस्तार के नए मौके मिलेंगे, प्रेम जीवन में सफलता मिलेगी, मन बहुत खुश रहेगा, छात्र नए विषय को ठीक से सीखेंगे। उपाय ये करें कि सूर्यदेव को जल अर्पित करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर बात कैंसर की बात करेंगे। अत्यधिक व्यस्तता रहेगी, घरेलू जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, खास काम अधूरे रहेंगे, कोशिशों में कुछ न कुछ कमी आएगी, जीवन साथी के साथ में रिश्ते मजबूत बनेंगे। उपाय ये करें कि मंदिर में पीला फल दान करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। पुरानी बातों से विवाद में पड़ने से बचें, गुस्से पर काबू रखें, खास लोगों से संपर्क होगा, निवेश से लेकर निवेश को लेकर सलाह लेंगे, छात्रों की पढ़ाई लिखाई बेहतर रहेगी। उपाय ये करें कि कुत्ते को रोटी खिलाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। भाग्य का साथ मिलेगा, साहित्यकारों को खुशी मिलेगी, करियर में सफलता मिलेगी, जीवन साथी की सलाह लाभदायक रहेगी, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि गरीब बच्चों को केले दान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। हर काम मन मुताबिक पूरा होगा, भाषा पर काबू रखें, फालतू के वाद विवाद से दूर रहें, खास काम में दोस्तों का सहयोग मिलेगा, सेहत पर पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि गाय को रोटी खिलाएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। पुराने मित्रों से मुलाकात होगी, तंदुरुस्त महसूस करेंगे, मार्केटिंग से जुड़े लोग सफल होंगे, परिवार में सुख सौभाग्य रहेगा, परिवार के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करेंगे शिवलिंग पर जल अर्पित करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। व्यापार में उम्मीद से ज़्यादा लाभ मिलेगा, धन क्षेत्र मजबूत रहेगा, दफ्तर में राय रखने का मौका मिलेगा, लोग प्रभावित होंगे, प्रेमियों की शाम रोमानी रहेगी। उपाय ये करें कि ब्राह्मण को कुछ दान करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। जोखिम भरा काम करने से बचें, धन क्षेत्र में वृद्धि होगी और शरीर में कुछ सुस्ती छाई रहेगी, संतान से विवाद के योग हैं, कामकाज में परिजन सहयोग करेंगे। उपाय ये करें कि गणेश जी को हरे रंग का कपड़ा चढ़ाएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। योजनाएं समय से पहले पूरी होंगी, परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा, कार्यक्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी, भौतिक सुख साधनों में वृद्धि होगी, दाम्पत्य संबंध मधुर रहेंगे। उपाय ये करेंगे छोटे बच्चे को पेन गिफ्ट करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। आत्मबल से भरे रहेंगे, व्यापार में लाभ होगा, दफ्तर के काम आसानी से पूरे होंगे, संतान से सुख मिलेगा, दूसरों की ज़रूरतों को पूरा करने का प्रयास करेंगे। उपाय ये करें कि ग्यारह बार ओम का उच्चारण करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो शत्रु पक्ष आपको जीत दिलाएगा। देखिए विशेष दिन है, मार्गशीर्ष की नवमी है और साथ साथ ही देवी वाराही के पूजन का इसमें विधान है। तो ऐसे में क्या करें, देवी वाराही लक्ष्मी को ही कहते हैं, लक्ष्मी का ही एक प्रारूप है, तो देवी वाराही का पूजन करें और देवी वाराही पर छह हल्दी की गांठें चढ़ाएं और चढ़ी हुई जो गांठें हैं ये पीपल के नीचे फेंक दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ध्यान से सुनिएगा। ओम वराह मुख्य विद्महे दंडनाथाय धीमहि तन्नो अर्धी प्रचोदयात। आश्वस्त करता हूं आपको, निश्चित रूप से शत्रु पर जीत मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिएगा, नमस्कार, नमः शिवाय।